हेलो फ्रेंड्स, विल्कम टू होम्मेकर प्रो, आज इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि राजमा मसाला कैसे बनाते हैं राजमा बनाने के लिए हमें राजमा को भीगोना पड़ता है राजमा को मैंने पानी में रात भर भीगने के लिए छोड़ दिया था राजमा को कम से कम 4-5 घंटे भीगने के लिए चाहिए होते हैं राजमा अच्छे से भीग चुके हैं अब हम उसका पानी निकाल देंगे और एक प्रेशर कूकर में भीगे हुए राजमा को डालेंगे अब हम इसमें पानी रालेंगे पानी मैंने देड़ ग्लास डाला है राजमा पानी से पुरी तरह से भीगा होना चाहिए राजमा के उपर एक लेवल में पानी होना चाहिए अब हम इसमें एक चथाई चम्मच, बेकिंग, सोडा, स्वाधनिसार नमक और एक चम्मच तेल डालेंगे और अब हम इसे प्रेशर कुप कर लेंगे हमें राजमा को अच्छे से पकाना है हम कम से कम 4-5 सीटी होने तक राजमा को पकने देंगे राजमा अच्छे से गल गया है हमें एकदम अच्छे से पके हुए राजमा ही चाहिए और हमें चाहिए होगा टमाटर की प्यूरी यहाँ पर मैंने 3 टमाटर को पीस लिया है और हमें चाहिए होगा लसुन अधरक का पेस्ट और कदूकस किया हुआ प्याज यहाँ पर मैंने 3 प्याज को कदूकस कर लिया है आप चाहिए तो इसे एकदम बारी काट भी सकते हैं लेकिन मैंने यहाँ पर प्याज को कदूकस किया है और हमें कुछ मसाले चाहिए होंगे जैसे हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, सब्जी मसाला पाउडर, लाल मिर्ज पाउडर, गरम मसाला पाउडर, जीरा और तेज पत्ता अब हम एक कड़ाई लेंगे और उसमें तेल डालेंगे, जब तेल थोड़ा गरम हो जाएगा तब हम उसमें कद्दुकस किया हुआ प्याज डालेंगे और अब हम इसे भूनेंगे, आप यहाँ पर पिसा हुआ प्याज ना यूज करें, क्योंकि अगर आप मिक्सी में पीशते हैं प्याज को तो वो बहुत ही बारीक हो जाता है, जिससे वो टेस्ट नहीं आपाता है, जो की राज्मा मसाला में हमें चाहिए होता है हमें प्याज को गोल्डेन होने तक भूनना है, प्याज लाइट गोल्डेन हो चुका है, अब हम इसमें दो चम्मच जिंजर गार्लिक पेस्ट यानि की लस्टून अद्रक का पेस्ट डालेंगे और उसे भी भूनेंगे प्याज के साथ में अब हम इसमें अपनी मसाले डालेंगे जैसे लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, सबजी मसाला पाउडर, तेज पत्ता और जीरा सभी मसालों को हम इसमें डालेंगे और एक साथ भूनेंगे मसाला जितना अच्छे से भुनेगा उतना ही अच्छा टेस्ट ग्रेवी में आता है यहाँ पर मैंने कस्मीरी लाल मिर्च यूज की है इससे ग्रेवी का कलर बहुत ही अच्छा आता है मसाला अच्छे से भुन चुका है उसमें से तेल छुटना भी स्टार्ट हो गया है कर भी पकने दे सकते हैं बीक-बीच में से चलाते रहेंगे मिक जैसा कि आप देख रहे हैं मसाले से टेल छूटना स्टार्ट हो चुका है यानि की हमारा अच्छे से भुनचुका है अब हम इसमें राजमा डालेंगे जो हमने प्रेशर कूप किया था प्रेशर कूप करते समय मैंने जो पानी डाला था राजमा में, उस पानी को मैंने अलग नहीं किया है, मैं राजमा को उसी पानी के साथ में डाल रही हूँ, अब हम इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे, याद रहे कि हमने पहले भी नमक डाला था, राजमा को प्रिशर कूप करते समय, इसलिए यहाँ पर थोड़ा ही नमक डालें अब हम इसमें लास्ट में गरम मसाला डालेंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे अब हम इसे दो मिनट तक पकने देंगे ढखकर अब हम खोल कर देख लेते हैं अगर आपको ग्रेवी गाड़ी लग रही है तो आप इसमें थोड़ा साफ पानी अलग से एड़ कर सकते हैं राजमा मसाला बन कर तयार है राजमा मसाला को चावल के साथ, जीरा राइस के साथ, रोटी के साथ, पराठो या पूरी के साथ भी खाया जा सकता है होप यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, अगर अच्छा लगे तो प्लीज लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले, थैंक्स वर वाचिंग, बाबाई हम तो चाहिए, तो मैं वाख करना बड़ो आपको अच्छा लगे अ रहाईग होगा है मैं खराठो खाला लगे तो, लगे चाहिए, आपको बाबाद़ से पना दो आपको वाले, रहे आपको प्लाइब करें, दो एको इना आपको उटढ़ा है